Bihar में अपराधी बेलगाम हो चुके हैं और हत्या मामूली बात हो चली है। सुबह सुबह आज वैशाली जिले के Hajipur से एक घटना सामने आई है, जिसमें एक व्यक्ति को पांच गोली मारी गई। चार गोली उसके सीने में लगी, वहीं एक गोली उसके सर में लगी। मामला Hajipur लालगंज मुख्य पथ के केदार चौक का बताया जा रहा है, जहां के बारे में बताया जा रहा कि एक किराना व्यवसायी को दो अपराधियों ने गोली मार दी। अपराधी ग्राहक का भेष बनाकर आए थे और ग्राहक बनकर उन्होंने दुकानदार से सिगरेट की मांग की और दुकानदार जैसे ही सिगरेट देने के लिए काउंटर के पास गया, वैसे ही अपराधियों ने ताबड़तोड़ पांच गोलियां मार दी, जिसमें चार गोलियां उसके सीने में लगी और एक गोली उसके सर को पार कर गई है। मृतक का नाम अजय कुमार तिवारी बताया जा रहा है, जो कि मीनापुर राई गांव का रहने वाला था। वहीं ये भी बताया जा रहा कि मृतक अजय कुमार तिवारी दिग्घी बिजली ऑफिस में कार्यरत था, यानी कि वह सरकारी कर्मचारी भी था और सुबह शाम अपना किराना का दुकान भी संभालता था। और इसी दौरान आज सुबह सुबह अहले सुबह उसे दो की संख्या में आए अपराधियों ने गोली मार दिया। ताबड़तोड़ हुई फायरिंग से दहशत फैल गया और लोग इधर उधर भागने लगे। वहीं ये भी बताया जा रहा कि पिछले चार साल पहले चार साल पहले अभी जिस व्यक्ति को गोली मारी गई है, उसके पिता की भी गोली मारकर चार साल पहले वहीं पे हत्या कर दी गई थी और यह आपसी रंजिश का भी मामला हो सकता है। वहीं मृतक अजय कुमार तिवारी पचपन वर्ष के थे और वे दिग्घी के सब डिविजनल बिजली ऑफिस में कार्यरत थे। वहीं वह किराना दुकान भी चलाते थे। सुबह शाम ड्यूटी से लौटने के बाद और ड्यूटी जाने से पहले वह किराना दुकान भी चलाते थे। जब आज अपराधियों ने उन्हें ताबड़तोड़ गोली मार दी और चार गोली उनके पेट में लगी और एक गोली उनके सर को पार कर गई। वहीं ये भी बताया जा रहा कि मामले की जैसे ही जानकारी मिली, Hajipur के विधायक जो भाजपा विधायक है अवधेश कुमार सिंह, वे भी मौके पर पहुंचे हैं और पुलिस भी मौके पर पहुंच करके मामले की गहन जांच कर रही है। वहीं भाजपा विधायक अवधेश कुमार सिंह ने कहा है कि Bihar में कानून व्यवस्था रसातल में जा चुकी है और जब से महागठबंधन की सरकार बनी है तब से गुंडों का बोलबाला है और जंगल राज वापस आ गया है। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, कृपया अपनी राय comment में ज़रूर दें। जय हिंद, जय भारत, जय Bihar.
वीडियो को शेयर कर हमारे फेसबुक पेज को लाइक करना एवं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।